हेलो दोस्तों, मैं Indresh अपने YouTube channel Indresh GS classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज हम लोग क्या देखेंगे, बाल विकास की जो हम लोग कंटिन्यू क्लास चल रही उन सभी Classes को क्या करेंगे, अटेम्प्ट करेंगे। ठीक है, तो आप लोग जितना हो सके वीडियो को शेयर कर दिया करिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करिए। ठीक है, आप लोगों को पर डे Classes क्या मिलेंगी, स्टार्ट हो जाएंगे, क्योंकि हम लोगों की होली क्या हो चुकी, फिनिश हो चुकी है। हम लोगों ने होली भी धूमधाम से मना लिया। अब हम लोग अपने टॉपिक पे जो हम लोग कंटिन्यू Classes चलती थी उस पर फोकस करते हैं। ठीक है, तो आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर वन कह रहा है कि निम्नलिखित में से स्मरण करने की कौन सी विधि है। मतलब स्मरण करने का मतलब याद करने की कौन सी विधि है। तो ये हमारी कौन सी एक मिश्रित विधि है, इसके द्वारा भी स्मरण किया जाता है, और एक हमारी क्या विचार सहचर्य विधि के द्वारा भी हम लोग क्या करते हैं, स्मरण करते हैं। ठीक, स्मरण करने का मतलब कोई चीज़ है, जैसे हम किसी चीज़ को पढ़े हुए हैं और उसको हम फिर हमें सामने उस टॉपिक के विषय या उस टॉपिक से रिलेटेड कुछ चीज़ें आई तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं, स्मरण कहते हैं। ठीक है, स्मरण, इसका जस्ट अपोजिट होता है विस्मरण। तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा, इसका सी पार्ट हमारा क्या होगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, सी पार्ट। ठीक, तो आगे बताएंगे आप लोग, थोड़ा सा कलर मैं चेंज कर लेता हूँ ताकि आपको विजिबल हो। चलिए नेक्स्ट चलते हैं आगे। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू देखिए क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर टू कह रहा है कि जो हमारे पावलोव साहब थे, पावलोव क्या थे, एक मनोवैज्ञानिक थे। पावलोव ने सीखने के जो अनुबंधन प्रतिक्रिया सिद्धांत का प्रतिपादन पर प्रयोग करके किया था। मतलब इन्होंने जो पावलोव थे उन्होंने सीखने की जो अनुबंधन प्रतिक्रिया सिद्धांत किस पर किया था, खरगोश पर किया था, चूहे पर किया था, कुत्ते पर किया था या बिल्ली पर। तो इन्होंने किस पे किया था, कुत्ते पर किया था। किस पे किया था, कुत्ते पर। अनुबंधन प्रतिक्रिया का सिद्धांत जो इन्होंने दिया था वो किस पे दिया था, कुत्ते पर दिया था। ठीक, तो याद रहना चाहिए पावलोव ने किस पे दिया था, कुत्ते पर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री, सीखने का वक्र, सीखने का पठार क्या कहलाता है। सीखने का वक्र सीखने की प्रगति के सूचक हैं, सीखने की मौलिकता के सूचक हैं, सीखने के गत्यात्मक स्वरूप के सूचक हैं, सीखने की एक रचनात्मक रचनात्मकता के सूचक है। बताइए, तो इसका पार्ट क्या हो जाएगा, प्रगति। सीखने का जो पठार होता हुआ हमारे प्रगति, मतलब कितना हम लोगों का क्या हुआ, प्रगति हुई। अगर हम कोई चीज़ सीखें तो उसमें कितना विकास हुआ, कितना प्रगति हुई, कितनी नई चीज़ों को हमने क्या किया, सीखा। जो है जो हमारा वक्र होता है या पठार होता है, या हमें यही चीज़ का क्या करता है, बताता है। ठीक, समझ में आ गया होगा ये। चलिए आगे आ जाइए। क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे फोर्थ। फोर्थ क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर फोर्थ कह रहा है कि अध्यापन के समय अध्यापक को निम्नलिखित में से किसको सर्वाधिक ध्यान रखना चाहिए। विषय वस्तु को, विद्यार्थी विद्यार्थियों विद्यार्थियों की आयु को, जो व्यक्तिगत भिन्नता को, विद्यार्थियों की पारिवारिक पृष्ठभूमि को। तो सबसे ज़्यादा जो अध्यापक है, टीचर है, किस चीज़ को उसको ध्यान में रख करके इस तो उसको विषय वस्तु को, तो क्या करना चाहिए, उसके विषय वस्तु को ध्यान में रख करके अध्यापक को क्या करना चाहिए, अध्यापन कराना चाहिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बताएंगे आप लोग question number fifth. Question number fifth देखिए क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ कह रहा है जो कर्ट लेविन थे, कर्ट लेविन एक वैज्ञानिक थे, के अनुसार समूह में एक ग्रुप है, कोई ग्रुप है, समूह जिसको बोलते हैं, ठीक है, समूह में जो परिवर्तन होता है, इसमें अगर कोई समूह है, अगर इसमें हम चेंज कर दें, ठीक है, चेंज, ठीक, क्या कर दें, चेंज कर दें, अगर इस समूह को हम लोग क्या करें, परिवर्तन होते हैं, जो इस समूह में जो भी परिवर्तन होता है, इसको बढ़ाया जाए, कम किया जाए, जैसे कोई शिक्षा दी जाए, तो उन्हें क्या कहते हैं, परस परस्परता कहते हैं, या फिर गतिशीलता कहते हैं, संगति कहते हैं, या फिर रचनात्मकता कहते हैं। बताइए क्या कहते हैं। तो इसे क्या कहते हैं, गतिशीलता। कोई भी चेंज चेंज होगा तो उसे क्या कहते हैं, गतिशीलता बोलते हैं, ठीक है। अगर किसी समूह में कोई चेंज लाएंगे तो उसे क्या बोलेंगे, गतिशीलता। नेक्स्ट बताएंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स भी आप यहाँ पे बताइए। मानसिक स्वास्थ्य और बचने में घनिष्ठ संबंध होता है, ये, ये तो बिल्कुल गलत है, सी, ठीक। अभिवृत्ति में या स्वीकारता में या समायोजन में, तो इसका राइट आंसर जो मानसिक स्वास्थ्य और किसमें जो है घनिष्ठ संबंध होता है, तो हमारा क्या है, समायोजन में। किसमें होता है, समायोजन में। मानसिक स्वास्थ्य और समायोजन में एक क्या होता है, घनिष्ठ संबंध होता है, ठीक है। क्या होता है, घनिष्ठ संबंध। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ बता दीजिए। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए क्या कर रहा है कि निम्न में से, निम्न में कौन अधिगमकर्ता को अधिक स्वतंत्रता देता है। मतलब अधिगमकर्ता जो होता है, जो सीखने वाला व्यक्ति होता है, उसको सबसे ज़्यादा स्वतंत्रता कौन देता है, रचना रचनावाद देता है, क्रियाशीलतावाद देता है, सृजनशीलतावाद देता है, या व्यवहारवाद देता है। बताइए सेवेंथ का। तो सबसे ज़्यादा बच्चा सृजनशीलता में जो है सबसे ज़्यादा क्या करता है, स्वतंत्र रहता है। मतलब हर चीज़ को किस तरह से वह क्या कर सकता है, सीख सकता, कर सकता है। नई चीज़ों को सीखने के लिए बच्चा हमेशा क्या रहता है, स्वतंत्र रहता है, ठीक है, सृजनशील रहता है, ठीक। आगे आ जाइए क्वेश्चन नंबर एट बताइए। बुद्धि का तरल मोजेक मॉडल किसने दिया था? जो बुद्धि का हमारा था क्या था, तरल मोजेक मॉडल किसने दिया था? कैटल ने, थर्सटन ने, या स्पीयर्समैन ने, या गिलफोर्ड ने। बुद्धि का जो है, इसका जो मैंने पूरा टॉपिक कराया तो आप लोग वहां जा करके कर लीजिए, प्लेलिस्ट में पड़ी हुई है पूरी, ठीक है। बुद्धि, बुद्धि के प्रकार, बुद्धि के, के सिद्धांत, सभी चीज़ें कराई गई हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर एट्थ का क्या जाएगा, कैटल ने दिया था, ये भी मैंने कराया, ठीक है, कि मोजेक तो जो तरल मोजेक मॉडल है वो किसने दिया था, कैटल ने दिया था, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे नाइन्थ। नाइन्थ बताइए क्या करा कि निम्न में से कौन सा लक्षण किसी मापक उपकरण के लिए सर्वाधिक क्या है, वांछनीय, विश्वसनीयता है, वस्तुनिष्ठता है, वैधता है या मानक है। बताइए नाइन्थ का।
तो क्या हमारी ये विश्वसनीयता है, ठीक है। निम्न में से कौन सा लक्षण किसी मापक उपकरण के लिए सर्वाधिक क्या वांछनीय है? तो हमारी क्या विश्वसनीयता है, ठीक है, याद रखिएगा क्या है, विश्वसनीयता है। नेक्स्ट बताइए, थर्सटन और लिकर्ट, लिकर्ट निम्न में से किसके मापन से संबंधित हैं? बुद्धि के मापन से या फिर अभिवृत्ति के हैं, व्यक्तित्व से हैं या मूल्य से? दोनों वैज्ञानिक जो हमारे थर्सटन है और लिकर्ट हैं, एक किससे संबंधित है, मतलब किसके मापन से संबंधित है, इस चीज़ को आप बताएंगे। तो यह जो है अभिवृत्ति के मापन से, किसके मापन से? अभिवृत्ति के मापन से संबंधित है। कौन कौन? थर्सटन और लिकर्ट, ठीक है, लिकर्ट, ठीक। नेक्स्ट बताएंगे, उत्सुकता परीक्षण निम्न में से किसका घटक है? अगर उत्सुकता परीक्षण निम्न में से किसका घटक है, इसको बताइए आप लोग। अगर आप किसी चीज़ के लिए उत्सुक हैं तो आप, आपकी रुचि के, बुद्धि के, प्रेरणा के या सृजनात्मकता के, बताइए क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ का। तो सृजनात्मकता के जो है परीक्षण, उत्सुकता जो है टेस्ट जो हमारा एक प्रकार का निम्न में से किसका एक क्या है घटक है, तो यह किसका है, सृजन, सृजनात्मकता का क्या है एक घटक है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व बता दीजिए, कह रहा निम्न में से सृजनात्मकता से संबंधित नहीं है, मौलिकता, मितव्ययिता और उपयोगिता या प्रवाह, बताइए। तो हमारा जो है मितव्ययिता जो होता है यह हमारा जो किसी सृजनशीलता से नहीं संबंधित है। बाकी हमारे जो मौलिकता हो गया, प्रवाह हो गया, उपयोगिता हो गया, ये सभी हमारे किससे संबंधित है, सृजन, सृजनात्मकता से क्या है संबंधित हैं, ठीक। आगे बताएंगे क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए क्या कह रहा है कि गैगने, गैगने निम्न में से किससे संबंधित है? गैगने क्या है, मनोवैज्ञानिक है, जो किससे संबंधित है, अधिगम के श्रेणी क्रम से है, अधिगम का मूल्यांकन से, अधिगम के सिद्धांत से है या अधिगम का प्रबंधन से। तो तेरह का राइट आंसर बता दीजिए। तो तेरह का राइट आंसर क्या आ जाएगा, ए पार्ट, अधिगम का श्रेणी क्रम से। किससे, अधिगम के श्रेणी क्रम से क्या है संबंधित है, याद रखेंगे आप लोग ए पार्ट, ठीक है। आ जाइए नेक्स्ट चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आप लोग चौदह बताएंगे। क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर चौदह कह रहा है कि बुद्धि लब्धि के संबंध में क्या सत्य है, बताइए। बुद्धि लब्ध के संबंध में क्या सत्य है, बताइए फटाफट। बुद्धि लब्धि के संबंध में क्या सत्य है, राइट आंसर चौदह का बताएंगे आप लोग। तो इसका काल अनुक्रमिक आयु के व्युत व्युत्क्रमी संबंधी है, इतना बस इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसको आप लोग बस याद कर लीजिएगा, ऐसे पूछ सकता है, ऐसे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। सोलह पी एफ का प्रयोग किसके मापन में किया जाता है? जो हमारा सोलह पी एफ होता है किसके मापन में इसका प्रयोग करते हैं? तो सोलह पी एफ का मापन जो अभिरुचि, बच्चे की अभिरुचि किसमें है किसमें नहीं है, उसके मापन के लिए हम लोग सिक्सटीन पी एफ का प्रयोग करते हैं, ठीक। किसका, सिक्सटीन पी एफ का, ठीक। जो लोग पहली बार चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जितना हो सके अपना सपोर्ट और प्यार बनाए रखिए, ठीक है। आ जाइए चलते हैं नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन आप बताएंगे, क्वेश्चन नंबर सोलह बता दीजिए। क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर सोलह कह रहा है कि चेस तथा कार्ड को निम्न में से किसमें वर्गीकृत किया जा सकता है? जो चेस हो, चेस तथा कार्ड को निम्न में से किसमें वर्गीकृत किया जा सकता है? लड़ाई वाले खेल में, प्रायोगिक खेल में, बौद्धिक खेल में। जब कोई बच्चा चेस, दो लोग बैठ करके चेस खेल रहे हैं, ठीक है, एक कोई इधर बैठा है और दूसरा कोई इधर है, तो इसमें क्या उसका लगता है, इसका दिमाग और दोनों के दिमाग से खेलते हैं, तो इस तरह से इसमें क्या प्रायोगिक खेल तो है नहीं, गतिमान खेल भी नहीं है, एक तरह का क्या है, बौद्धिक खेल है, ठीक है, एक तरह का क्या है, मानसिक खेल होता है। जो 16 का राइट आंसर क्या आ जाएगा, बी पार्ट। देखिए किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आप लोगों के माइंड बेस भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन बताइए, बच्चे जो होते हैं संज्ञानात्मक विकास हेतु जो है उत्तम स्थान है, जो बच्चों के संज्ञानात्मक विकास के लिए सबसे उत्तम स्थान कौन सा है? 16 का राइट आंसर क्या हो जाएगा, खेल का मैदान बिल्कुल नहीं, ठीक है, सभागार बिल्कुल नहीं, घर बिल्कुल नहीं, विद्यालय एवं कक्ष का वातावरण जो बच्चों की जो संज्ञानात्मक विकास के लिए सबसे उत्तम स्थान होता है विद्यालय एवं कक्षा का वातावरण, ठीक है। अगर विद्यालय और कक्षा का वातावरण अच्छा होगा तो बच्चा अच्छी चीज़ों को क्या करेगा, गेन करेगा, सीखेगा जो है, ठीक है। चलिए आगे आ जाइए, क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे एटीन। एटीन क्या करा, अभिप्रेरण यानी मोटिवेशन के स्रोत कौन कौन से हैं, आवश्यकता, चालक, इच्छा या प्रेरक। इसमें से कौन सा जो है मोटिवेशन, मोटिवेशन दो तरह का होता है, एक क्या होता है हमारा वाह, एक वाह अभिप्रेरण होता है, एक क्या होता है क्या अंत, अंत, एक बाह्य होता है, एक अंत या अंदर, जिसको एक क्या बोलते हैं, एक आउटर होता है, एक इनर होता है, ठीक है। बाह्य जो होता है, आप किसी से किसी से क्या होते हैं, किसी की बातों को, किसी के वचन, किसी को वाणी को सुन करके जब आप मोटिवेट होते हैं तो उसे कहते हैं हम लोग बाह्य वातावरण, ठीक है, बाह्य वातावरण बोलते हैं। और एक अंत वातावरण जो इंटरनल होता है, इनर वातावरण से आप खुद से क्या होते हैं, मोटिवेट होते हैं, उसको बोलते हैं इंटरनल अभिप्रेरण बोलते हैं, ठीक है। इसका राइट आंसर आप बताएंगे 18 का, इसके लिए आवश्यक क्या होता है, तो अभिप्रेरण में कौन सा स्रोत, कौन कौन से, कौन कौन से हैं अभिप्रेरण के स्रोत, तो आवश्यकता सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो ए पार्ट इसका क्या आ जाएगा, राइट आ जाएगा, ठीक। चलिए 19 का बताइए, व्यवहार में होने वाली अस्थायी परिवर्तन जो अभ्यास के कारण होते हैं को कहते हैं। जो हमारा व्यवहार है उसमें एक अस्थायी परिवर्तन होता है जो अभ्यास के कारण होता है, उसे क्या कहते हैं, सीखना कहते हैं, सोचना कहते हैं, क्रिया करना कहते हैं या कल्पना कहते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, ए पार्ट हमारा क्या कहलाता है, सीखना कहलाता है, ठीक है, क्या कहलाता है, सीखना, ठीक। आइए चलते हैं नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन आप बताएंगे, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। ट्वेंटी क्या करा कि निम्नलिखित में से कौन सा कारक स्मृति से संबंधित नहीं है, मतलब स्मृति मतलब याद करने से नहीं है, ठीक है। पहचानना, धारण करना, पुनः स्मरण करना या अनुभूति, इसमें से कौन सा। तो आप स्मरण किसी को कब करेंगे बताइए? अगर आप उस व्यक्ति को देखे रहेंगे तो अवश्य पहचान जाएंगे। तो एक तरह की क्या हुई, हमारी स्मृति का कारक है कि नहीं? बिल्कुल है, ये पार्ट हमारा तो बिल्कुल सही है, ठीक है। पुनः स्मरण करना, पुनः स्मरण करना भी है, ठीक है। किसी चीज़ को आप पहले देखे हुए हैं और उसको देख करके पुनः आप याद कर रहे हैं हाँ यही व्यक्ति है, ये भी क्या कहलाता है पुनः स्मरण, मतलब ये भी स्मरण स्मृति का क्या एक कारक है, तो ये भी है, ठीक है। और हमसे पूछा क्या क्या नहीं, इसकी कारक क्या है, क्या कारक नहीं है, ठीक है। अनुभूति करना, अनुभूति भी क्या होगा इसका, होगा या नहीं, ये बताएंगे आप। तो अनुभूत धारण किसी चीज़ को देख करके बताना कि हाँ यही है, धारण करना भी इसी का है। लेकिन जो अनुभूति होता है, किसी चीज़ की अनुभूति करना, यह जो है स्मृति का क्या है, कारक नहीं है, ठीक है, स्मृति का कारक नहीं। तो इस तरह से इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, डी पार्ट हमारा क्या होगा, राइट हो जाएगा, ठीक है। डी पार्ट हमारा क्या होगा, राइट। नेक्स्ट बताएंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, मैस्लो के अभिप्रेरण सिद्धांत को कहा जाता है। जो मैस्लो का जो अभिप्रेरण मोटिवेशन का जो है सिद्धांत था उसे क्या कहा जाता है? आवश्यकता का सिद्धांत, शारीरिक सिद्धांत। तो शारीरिक सिद्धांत तो कभी ये नहीं होगा, ठीक है, बिल्कुल क्या होता है मोटिवेशन आपके शारीरिक सिद्धांत से संबंधित है, बिल्कुल गलत है, ठीक है। अंतर्नोद से संबंधित है, ये भी गलत है, ठीक है। यह एक तरह का क्या होता है आवश्यकता का सिद्धांत। जब आपको अभिप्रेरणा की मोटिवेशन की मोटिवेशन, जब आप डिमोटिवेट होते हैं तो आप किसी से मोटिवेट होने की कोशिश करते हैं, मतलब हमें मोटिवेशन की क्या होती है, आवश्यकता होती है, आवश्यकता का सिद्धांत कहलाता है। ए पार्ट हमारा क्या आ जाएगा, राइट आ जाएगा, ठीक है। चलिए ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू बता दीजिए। ट्वेंटी टू क्या कह रहा है, ट्वेंटी टू कह रहा है कि प्रधानाध्यापक प्रधानाध्यापक या वरिष्ठ शिक्षक के लिए निम्नलिखित में से कौन सी नेतृत्व शैली बेहतर है, इसको बताएंगे आप लोग। ट्वेंटी टू सत्ताधारी, सत्ताधारी तो नेता तो है नहीं आप एक अध्यापक के लिए तो कभी नहीं होगी। डी अहस्तक्षेपी नेतृत्व तो बिल्कुल गलत बात है। तो किस तरह का होना, प्रजातांत्रिक होना चाहिए, ठीक है। किस तरह का होना चाहिए, प्रजातांत्रिक होना चाहिए, ठीक है। तो हमारा बी पार्ट क्या आ जाएगा, राइट आंसर आ जाएगा, ठीक है। ट्वेंटी थ्री आप बताएंगे, ट्वेंटी थ्री, चलिए ट्वेंटी थ्री बताइए। मानसिक स्वास्थ्य के नियमों को खोजना और उन्हें बनाए रखना अध्ययन का केंद्र बिंदु है, इसमें राइट आंसर क्या आ जाएगा, सैफर, हैडफील्ड, ड्रेवर या लैडले, इसको कौन दिया था बताइए, बताइए ट्वेंटी थ्री का, तो इसको ड्राइवर ने दिया था। बस इतना याद रख लीजिएगा। इसका नोट्स बना लिया करिए, जो आप लोग अगर करते हैं तो एक शार्ट नोट्स कर लिया करिए, इसको कौन कहा कौन नहीं कहा, क्योंकि यह आपके सीटेड जैसा नहीं है, बिल्कुल अलग है। कम से कम दो से तीन क्वेश्चन जो है, तीन से चार या पाँच क्वेश्चन जो सिर्फ वैज्ञानिक के कथन पर रहेंगे, कौन क्या कहा, किसने कहा, कौन किसको खोजा जो है, तो आप लोग उस सभी को जो है लिख लिया करिए जो भी आपके सामने। तो आप एक बार देखेंगे कि आपके पास बहुत सारे वैज्ञानिकों के कथन और जो उन्होंने खोज की, जो उन्होंने दिया, सिद्धांत दिया, सभी आपके पास नोट रहेंगे एक शार्ट नोट्स की तरह। आप लास्ट में जिस दिन पेपर देने जाएंगे रिवीजन करके चले जाएंगे, आपके वहाँ से क्वेश्चन आराम से हो जाएंगे, ठीक है। चलिए आगे बताइए, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आप ट्वेंटी फोर बताएंगे। विकास के किस काल को अत्यधिक दबाव और तनाव का काल कहा जाता है? विकास के जो हमारी विकास की अवस्थाएं होती हैं, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, मध्यावस्था, वृद्धावस्था, प्रौढ़ावस्था, वृद्धावस्था, ठीक है, जो अवस्थाएं होती है इसमें एक अवस्था हमारी होती है जिसमें अधिक दबाव और तनाव की अवस्था होती है, उस अवस्था को क्या कहा जाता है आप बताएंगे। क्वेश्चन नंबर 24 के विकास एवं वृद्धि मैंने कई बार पढ़ाया है, एक बार पुनः पढ़ाऊंगा, ठीक है, तो आप लोग उससे वीडियो पढ़ा हुआ है, आप लोग जा करके देख भी सकते हैं, ठीक। तो 24 का बताइए, तो 24 का राइट आंसर ए आ जाएगा, किशोरावस्था, ठीक है, किशोरावस्था हमारी क्या कहलाती है, तनाव और दबाव की, दबाव वाला काल कहता है, ठीक है। चलिए आगे आ जाइए, क्वेश्चन नंबर 25 बताएंगे आप लोग। क्वेश्चन नंबर 25 बताइए क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 25 थोड़ा सा ब्लर है, एडजस्ट कर लीजिएगा, वैसे दिख विजुअल है। अभिवृत्ति संप्रत्या संप्राप्य क्या है बताइए, संज्ञान परक है, संवेग परक है या क्रिया परक है, क्या है, किस तरह का जो अभिवृत्ति संप्राप्य बताइए क्या है 25 का। तो इसका राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा, डी ए, सभी क्रियापरक भी होता है, संज्ञान मतलब किसी चीज़ का संज्ञान लेना, और संवेगात्मक आपके इमोशन से भी जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा, डी पार्ट हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट बताएंगे, मनोवैज्ञानिक के अनुसार, मनोवैज्ञानिक के अनुसार बुद्धि क्या है, सीखने की क्षमता है, अमूर्त चिंतन की योग्यता है, या तो या तो वन या तो दो, फर्स्ट और सेकंड दोनों बता दीजिए, बताइए 26 का। तो 26 का दोनों क्या है, यह जो है हमारा क्या है, सीखने की क्षमता है और अमूर्त चिंतन दोनों है, ठीक है। नेक्स्ट 27 भी यहीं पे बता दीजिए, प्रेरणा का वही संबंध उपलब्धि से है जो अधिगम से है, तर्क, बोध, चिंतन या विवेक से, बताइए। तो बोध से, ठीक है, प्रेरणा का संबंध वही लब्धि से है जो उपलब्धि से, जो अधिगम के क्या है, बोध से संबंधित है, ठीक है। चलिए आगे जाइए, क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट बताइए। 28 क्या कह रहा है, कह रहा है कि थॉर्नडाइक के व्यक्तित्व के वर्गीकरण का आधार क्या था, शारीरिक गठन और सक, सकल सूरत, रचनात्मक मौलिकता, समायोजन और बुद्धि, चिंतन और कल्पना। जो थॉर्नडाइक ने व्यक्तित्व के वर्गीकरण का आधार किसको माना था, तो उन्होंने किसके, चिंतन और कल्पना को माना था। किसको, चिंतन और कल्पना। तो डी पार्ट हमारा क्या आ जाएगा, राइट आ जाएगा, ठीक है, डी पार्ट हमारा राइट आ जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आप कौन सा बताएंगे, 29 बताइए, 29 बता दीजिए। तो निम्नलिखित में से कौन सा भूलने की, भूलने का सिद्धांत है, प्रतिस्पर्धात्मक अवरोध, प्रतिबोधित अवरोध, प्रतिपकारी अवरोध या प्रतिच्छायित अवरोध, बताइए कौन सा इसका राइट हो जाएगा 29 का। तो इसका बी पार्ट हमारा प्रतिपकारी अवरोध जो होता है वह हमारे भूलने का सिद्धांत है। लास्ट क्वेश्चन आज का बताएंगे आप CDP का, लास्ट क्वेश्चन है CDP का, बता दीजिए निम्नलिखित में से मानसिक विकार के लक्षणों को सभी दर्शाते हैं, भाग्यनाशा के संबंध से, तनाव से या चिंता से, बताइए। तो इसको हम लोग संबंध से दर्शाते हैं, तो सी पार्ट इसका राइट। टोटल हम लोगों ने 30 क्वेश्चन किया, आप कमेंट में बताएंगे आपके कितने सही हुए। और इसी तरह से आप लोग अगर तैयारी करना चाहते हैं, मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं, तो आपको टेली टेलीग्राम में लिंक दिया गया हो, टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, जिसको आप लोग क्या करिए, ज्वाइन कर लीजिए और वहाँ आपको पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है। और अगला क्लास हम लोगों की हिंदी की क्लास होगी, ठीक है, तो आप लोग उसको भी देखना मत भूलिएगा। आप लोगों के आज बहुत ही बेहतरीन क्लास कराई जाएंगी। तो चलिए चलते हैं, आज के लिए इतना ही। वीडियो शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।